और उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर देने की ये जो तैयारियां हैं वो भी की गई हैं। तो थोड़ी देर में तस्वीरें आपके सामने और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जो काफिला है वो इस वक्त लाल किले पर पहुंच चुका है और ये तस्वीरें आपको सीधी दिखा रहे हैं।
रक्षा सचिव।
तो उनको गार्ड ऑफ ऑनर भी दिया जाएगा, सलामी भी लेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उसके बाद में वो लाल किले की प्राचीर की तरफ आगे बढ़ेंगे, जहां ध्वजारोहण के बाद में देश को संबोधित करेंगे। आज न सिर्फ भारत बल्कि विदेशों से भी कई मेहमानों को बुलाया गया है। कई बड़ी हस्तियां इस वक्त लाल किले पर मौजूद हैं और साथ ही तमाम जो कैबिनेट के मंत्री हैं और तमाम राज्यों के मुख्यमंत्री, इसके अलावा नेता प्रतिपक्ष हो या फिर बाकी स्टेट बाकी स्टेट से भी लोग पहुंचे हुए हैं, इसके अलावा विदेशों से भी मेहमान पहुंचे हुए हैं। और तस्वीरें आपके सामने हैं लाल किले से ये तस्वीरें। और हर साल लाल किले पर ध्वजारोहण होता है। देश के प्रधानमंत्री यहां पर देश के नाम संदेश देते हैं और साथ ही ध्वजारोहण करते हैं। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के तीसरे कार्यकाल का ये पहला स्वतंत्रता दिवस है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तीसरे कार्यकाल में पहली बार ध्वजारोहण करेंगे। हालांकि ये ग्यारहवीं बार होगा क्योंकि लगातार तीन बार लोकसभा का चुनाव प्रधानमंत्री जीते और आज पीएम नरेंद्र मोदी देश को स्वतंत्रता दिवस की बधाई देंगे, स्वाधीनता की बधाई देंगे और साथ ही देश के नाम एक संदेश देंगे। हालांकि प्रधानमंत्री जब अपने संबोधन पीएम के संबोधन की बात कर ली जाए तो ऐसे में वो किसान हो, युवा हो या महिला हो, उनका जिक्र वो हमेशा से करते रहे हैं। और ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लाल किले पर पहुंच चुके हैं और मुस्कुराहट उनके चेहरे पर। और जैसे कि पीएम की वेशभूषा की हम बात कर रहे थे तो आज एक अलग अंदाज में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नजर आ रहे हैं। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह उनका स्वागत करते हुए और साथ ही जो सेना के अधिकारी हैं वो भी उनके साथ में मौजूद हैं और बस अब उनको गार्ड ऑफ ऑनर दिया जाएगा, जिसके बाद में प्रधानमंत्री आगे बढ़ेंगे और लाल किले की प्राचीर पर पहुंचेंगे।
उत्तर सेना पुलिस उत्तर सेना पुलिस गार्ड
उत्तर सेना पुलिस बच्चों।
शस्त्र।
अंतर सेना पुलिस सम्मान गार्ड आपके निरीक्षण के लिए तैयार है श्रीमान।
Commander Arun Kumar Mehta informing the Prime Minister that the guard is
तो कमांडर अरुण कुमार को इस वक्त आप देख रहे हैं, जो कि प्रधानमंत्री के ठीक पीछे चल रहे हैं और प्रधानमंत्री पहुँच चुके हैं लाल किले पर और यहाँ पर उनका जो स्वागत है वो रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, रक्षा राज्य मंत्री संजय सेठ और साथ ही रक्षा सचिव गिरिधर अरमाने ने किया था। वो तस्वीरें भी आपने देखी और अब उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर दिया जा रहा है। इसके बाद में ध्वजारोहण और राष्ट्रगान होता है, जिसके बाद में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का संबोधन होगा। तो अठहत्तरवां गणतंत्र दिवस है और स्वतंत्रता के सौवें साल दो हज़ार सैंतालीस तक भारत को एक विकसित राष्ट्र बनाने का जो टारगेट मोदी सरकार ने सेट किया है, आज अपने संबोधन में प्रधानमंत्री उसी का जिक्र करने वाले हैं। तो सभी की जो निगाहें हैं वो इस वक्त प्रधानमंत्री पर टिकी हुई हैं। और ये जो तस्वीरें आप देख रहे हैं, हर बार प्रधानमंत्री की पगड़ी का जिक्र होता है। आज भी लाल गुलाबी और साथ ही जो पीले रंग की पगड़ी पहनकर प्रधानमंत्री पहुँचे हैं, उनकी पगड़ी का भी आज जिक्र हो रहा है, चर्चा हो रही है। और पहले की जितनी भी तस्वीरें आप देखेंगे, हर बार एक अलग स्टेट की पगड़ी पहने प्रधानमंत्री मोदी नजर आते हैं। तो पीएम को गार्ड ऑफ ऑनर दिया जा रहा है
ready. The inspection of the guard.
और अब आगे बढ़ते हुए इसके बाद में लाल किले की प्राचीर पर प्रधानमंत्री पहुंचेंगे, जहाँ पर जब प्रधानमंत्री ध्वजारोहण करेंगे उस वक्त लाल किले पर आर्मी हेलीकॉप्टर से फूलों की बारिश की जाएगी, फूलों से बरसात की जाएगी। और साथ ही जिसकी रिहर्सल भी की गई थी वो तस्वीरें भी आपने देखी। और फिलहाल ये लाहौरी गेट की तस्वीरें आपके सामने हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहीं से हर बार एंट्री लेते हैं देश के प्रधानमंत्री, और यहां से वो सीधे पहुंचेंगे लाल किले की प्राचीर पर। तो प्रधानमंत्री की ये तस्वीरें आपके सामने लाहौरी गेट से एंट्री लेते हुए, और बस थोड़ी ही देर बाद प्रधानमंत्री पहुँच जाएँगे लाल किले की प्राचीर पर। तो लाल किले का अपने आप में भी एक बड़ा इतिहास है। पहली बार जवाहरलाल नेहरू ने यहाँ से अंग्रेजों का झंडा उतारकर देश का तिरंगा यहाँ से फहराया था और उसके बाद में हर साल देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इसी लाल किले की प्राचीर से ध्वजारोहण करते हैं और इसे किला मुबारक भी कहा जाता है।
तो उसकी तस्वीरें आपके सामने हैं। देश की ये इमारत जहां से पहली बार अंग्रेजी हुकूमत का झंडा उतारकर भारत का तिरंगा यहां से फहराया गया था और उस वक्त प्रधानमंत्री थे जवाहरलाल नेहरू, जिन्होंने पहली बार ध्वजारोहण किया था। और उसके बाद में हर साल यहां से ध्वजारोहण होता है। देश के प्रधानमंत्री ध्वजारोहण करते हैं लाल किले की प्राचीर से और साथ ही देश के नाम एक संबोधन भी देते हैं। आप देखिए प्रधानमंत्री पहुंच चुके हैं और यहां पर रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह उनका स्वागत करते हुए एक बार फिर से पीएम का स्वागत किया जा रहा है और इसके बाद में प्रधानमंत्री आगे बढ़ रहे हैं और अब ध्वजारोहण होगा जिसका इंतजार सभी को है। तो देखिए एक खास मेहमान आपके सामने, वो तस्वीरें भी आप देख रहे हैं। सभी मेहमान पहुंच चुके हैं। आजादी का जश्न आज पूरा देश मना रहा है और एक एक तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, लाल किले की हो या फिर देश के अलग-अलग हिस्सों की, जहां स्वतंत्रता दिवस धूमधाम के साथ में मनाया जा रहा है। तो किरण रिजिजू और चिराग पासवान जो मोदी कैबिनेट के तमाम नेता हैं, उनको भी आप देख पा रहे हैं इन तस्वीरों में। और साथ ही युवा हो, महिला हो, इसके अलावा किसान, उनको भी जगह दी गई है। और अलग-अलग स्टेट से कई लोगों को इनविटेशन दिया गया है। बारिश होने लगी है और ऐसे में आप देख रहे हैं रेनकोट पहनते हुए लोग, क्योंकि मौसम आज बार-बार बदल रहा है। और हालांकि मौसम विभाग की तरफ से पहले ही कहा गया था कि 15 अगस्त को बारिश हो सकती है और ठीक देखिए वैसी ही तस्वीरें सामने आपके आ रही हैं जहां पर बारिश हो रही है और सभी अपने आप को रेनकोट से कवर करते हुए नजर आ रहे हैं। और बस अब कुछ ही पल और, 7:30 बजे का वक्त था जब प्रधानमंत्री को ध्वजारोहण करना है। सात बज के छब्बीस मिनट हो चुके हैं और बस अब कुछ ही मिनट शेष रह गए हैं। हालांकि मौसम में बदलाव देखा जा रहा है, बारिश हो रही है, ऐसे में ये कार्यक्रम में थोड़ा सा खलल डालेगी, लेकिन बारिश को ध्यान में रखते हुए पहले से इंतजाम यहाँ पर किए गए थे। और जैसे ही बारिश हुई सभी ने अपने रेनकोट पहने और कई स्कूल कॉलेज के जो बच्चे हैं वो भी आज पहुंचते हैं लाल किले पर। तो युवाओं का भी जिक्र हमेशा प्रधानमंत्री अपने संबोधन में करते हैं। आज क्या कहेंगे आ, ये भी सुनना होगा। तो तस्वीर आप देख रहे हैं विकसित भारत 2047। देखिए जो थीम है उसका भी यहाँ पर होर्डिंग के जरिए, और ये आप तस्वीर देखिए लाल किले से अगर आप बाहर की तरफ तस, देखेंगे तो वहां पर आपको मंदिर भी नजर आएगा, मस्जिद भी नजर आएगी, इसके अलावा गुरुद्वारा भी और साथ ही चर्च भी। ये बेहद खूबसूरत तस्वीर है और ये भारत की वो तस्वीर है जिसका जिक्र हमेशा से होता रहा है।
ये वो धरती है जहां पर सभी धर्म के लोग एक साथ मिलकर रहते हैं और ये लाल किले से जब आप बाहर की तरफ नजर डालते हैं तो ये अपने आप में पूरे भारत को बयां करती ये तस्वीरें हैं, जहां पर मंदिर भी है, मस्जिद भी है, गुरुद्वारा भी है और इसके अलावा ये देखिए चर्च भी है और ये गुरुद्वारा शीशगंज गुरुद्वारा है जहां पर सिखों की आस्था भी है। और दूसरी तस्वीर आप देख रहे हैं उस वक्त की जब गार्ड ऑफ ऑनर प्रधानमंत्री को दिया जा रहा था और बारिश हो रही तो हो सकता है कि थोड़ा सा डिले थोड़ा सा डिले ये कार्यक्रम हो, लेकिन जो उम्मीद है बारिश का पहले से ही इंतजाम किए गए थे बारिश को लेकर। अब ये तीन तस्वीरें आपके सामने हैं। पहली तस्वीर है जब बापू को नमन करने के लिए प्रधानमंत्री पहुंचे थे। दूसरी तस्वीर जब रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और साथ ही सेना के प्रमुखों ने उनका स्वागत किया था। और साथ ही तीसरी तस्वीर आपको दिखा रहे हैं, ये लाल किले की वो तस्वीर है। मौसम बदल गया है, बारिश होने लगी है, मौसम आज साथ नहीं दे रहा है, लेकिन गर्मी से लोगों को राहत जरूर मिली है, लेकिन कार्यक्रम में थोड़ा सा खलल इस बारिश की वजह से जरूर पड़ने वाला है। तो लाल किले के अंदर की तस्वीरें भी हमने आपको दिखाई और लाल किले के बाहर से भी आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं कि कितनी खूबसूरत ये तस्वीरें हैं भारत की। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज ग्यारहवीं बार लाल किले से तिरंगा फहराने जा रहे हैं। सबसे पहले उन्होंने महात्मा गांधी को राजघाट पर जाकर श्रद्धांजलि दी थी और इसके बाद में जब वो लाल किले पर पहुंचे तो उनका रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, रक्षा राज्य मंत्री संजय सेठ और रक्षा सचिव गिरिधर अरमाने ने स्वागत किया था। वो तस्वीरें भी हमने आपको दिखाई, जिसके बाद में उनको गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया। अब ध्वजारोहण होना है, राष्ट्रगान होना है और उसके बाद में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का संबोधन होगा, जिसका इंतजार आज पूरे भारत को है। अनूप गुप्ता हमारे साथ में लगातार जुड़े हुए हैं दिल्ली से। अनूप, साढ़े सात बजे का वक्त था, लेकिन हम देख रहे हैं कि मौसम में बदलाव हुआ है, बारिश भी होने लगी है, तो क्या कुछ कार्यक्रम डिले हो सकता है? क्या अपडेट है वहां से?
प्रोटोकॉल के मुताबिक कार्यक्रम में डिले नहीं होगा।
हम्म।
कार्यक्रम जो है वो अपने तय समय के हिसाब से ही होगा।
हम्म।
लेकिन आपको बता दूं कि सबसे बड़ी बात यह है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ये पहले गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री हैं जो सबसे ज्यादा बार लाल किला के प्राचीर से देश को संबोधित करने वाले हैं।
हम्म। हम्म।
ये अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है। ग्यारहवीं बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश को संबोधित करेंगे और जिस तरीके से जिस एजेंडे को लेकर के प्रधानमंत्री नरेंद्र।
और ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ध्वजारोहण करते हुए ये तस्वीरें आपके सामने हैं और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ध्वजारोहण कर रहे हैं। और जिस वक्त ध्वजारोहण
पंजर सेना पुलिस कमांडो बाजू दस पंजर सेना पुलिस कमांडो बगल दस पंजर सेना पुलिस कमांडो बाहर चलेगा बाहर बाहर पंजर सेना पुलिस कमांडो
राष्ट्रीय ध्वज फहराया गया है और राष्ट्रीय ध्वज गार्ड के जवान इस समय लाल किले की प्राचीर के सामने से प्रस्थान कर रहे हैं और यहाँ पर वायु विचरण करते हुए नजर आ रहे हैं। दो एडवांस
तो आर्मी के हेलीकॉप्टर के द्वारा फूलों की बरसात की जा रही है, पुष्प वर्षा यहाँ पर की जा रही है, वो तस्वीरें आपके सामने हैं।
राहुल नैनवाल
और जैसे ही ध्वजारोहण हुआ उसके बाद में ठीक ये पुष्प वर्षा शुरू हो गई। और देखिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सभी का अभिवादन स्वीकार करते हुए और आज स्वतंत्रता दिवस के मौके पर जवानों को वीरता और सेना पदक से सम्मानित भी किया जाएगा,
फूल खिल रहे हैं आकाश में भी पुष्प वर्षा हो रही है। है उत्सुकता पहुंचती हुई उस अवसर के लिए।
जिसमें पुलिस, फायर, होमगार्ड और साथ ही सिविल डिफेंस और सुधार सेवाओं के जवान भी शामिल होंगे।
As freedom reigns supreme, well, so does
और 214 जवानों को वीरता पदक से भी आज सम्मानित किया जाएगा।
National flag guard
तो जवानों की ये तस्वीरें भी आप देख रहे हैं और साथ ही 213 वीरता पदक इसमें शामिल हैं और पुलिस के जवानों को सबसे ज्यादा 208 पदक मिलेंगे।
marching they come up towards the program.
तो अलग-अलग स्टेट से जवानों को सम्मानित किया जाना है, जिसमें उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, इसके अलावा और भी कई स्टेट शामिल है।
राष्ट्रीय ध्वज गार्ड में सेना की टुकड़ी की कमान संभाली थी मेजर दिनेश एम ने। संभाल रहे थे लेफ्टिनेंट सचिन वायुसेना की टुकड़ी की कमान संभाली स्क्वाड्रन लीडर सी एस श्रवण देवैया।
जम्मू कश्मीर के भी 31 जवान हैं, उन्हें भी आज सम्मानित किया जाएगा। और साथ ही 6000 स्पेशल गेस्ट इस वक्त लाल किले पर मौजूद है, जिसपे कई भारत के मेहमान भी इसमें शामिल हैं और साथ ही ये तस्वीरें आपके सामने हैं जिसमें आज 2024 की एक तस्वीर और जुड़ गई है। आप 2014 से लेकर 2024 तक की ये 11 साल का जो लंबा सफर है उसकी ये 11 तस्वीर आप देख रहे हैं। और आपको सब तस्वीरों में एक चीज कॉमन नजर आएगी, वो है प्रधानमंत्री की पगड़ी, जो कि हर बार अलग एक स्टेट की होती है, जिसका जिक्र बहुत होता है और चर्चा भी बहुत होती है। 2014 में जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचे उसके बाद।
माता की।